Hello students, welcome to my YouTube channel Navodayan Chemistry Classes. मेरा नाम है गौरव सक्सेना। सो स्टूडेंट्स, आपको पता है कि पिछले lecture में हम लोगों ने amines की chemical properties के बारे में पढ़ना शुरू किया था और पिछले lecture में हम लोगों ने amines की बेसिसिटी के बारे में स्टडी किया था और आज का जो lecture होने वाला है उसमें हम लोग amines की कुछ और chemical properties के बारे में स्टडी करने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, बिना देर के आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज हम लोग amines की जो पहली केमिकल प्रॉपर्टी पढ़ने वाले हैं वो है उनका alkylation. तो ऐसा आपको हमें पता भी होगा कि alkylation का मतलब क्या हुआ करता है। देखिए, अगर मान लीजिए हम लोग किसी भी कंपाउंड की रिएक्शन किसी एल्काइल हैलाइड के हाथ में करा दिया करते हैं तो उसे हम लोग उसमें alkylation बोला करते हैं। फिर डायरेक्टली आप उसको ऐसा समझ सकते हैं, अगर मान लीजिए किसी भी रिएक्शन के दौरान किसी भी हमारा जो कंपाउंड हुआ करता है उसके अंदर एल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हो जाता है तो हम लोग उस रिएक्शन को क्या बोला करेंगे, alkylation बोला करेंगे। समझ में आ गया आपको बात है। फॉर एग्जाम्पल आप सपोज कीजिए हमारे पास मान लीजिए कि बेंजीन बेंजीन रिंग दी गई यहाँ पर है, इसकी रिएक्शन अगर मान लीजिए हम लोग इसमें करा देते हैं C H three X in the presence of anhydrous A L C L three. अगर मान लीजिए हम लोग इस कंपाउंड से रिएक्शन करा देते हैं तो क्या हुआ करेगा यहाँ पर, ये जो हमारे पास यहाँ पर ध्यान से देखिए सी एच थ्री एक्स लिखा हुआ है यहाँ पर है, इसमें जो एल्काइल वाला पार्ट जो हुआ करता है, इसका मतलब सी एच थ्री वाला पार्ट जो हुआ करेगा ये रिंग में सब्सटीट्यूट हो जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लीजिए हम लोग इसमें इन दोनों पार्ट का कंपेयर करने की कोशिश करते हैं तो देखिए यहाँ पर कैसे है, बेंजीन में तो कोई भी यहाँ पर इसमें एल्काइल वाला पार्ट नहीं है, लेकिन रिएक्शन के बाद यहाँ पर देखिए इसमें कि मिथाइल ग्रुप आ गया। इसका मतलब क्या हो गया, इस पूरी रिएक्शन के दौरान यहाँ पर क्या हो गया, एक एल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हो चुका है। इसका मतलब क्या होगा, ये रिएक्शन जो होगी क्या कहलाएगी, ये alkylation कहलाएगी। समझ में आ गई आपको बात है। इसी प्रकार से अगर मान लीजिए बात करते हैं जो amines जो हुआ करते हैं, amines का alkylation किस प्रकार से किया जाता है, उसमें भी सेम यही चीज हुआ करती है। जो हमारे पास अमाइंस जो गिवन होगा उससे हम लोग किसी ना किसी मीडियम से उसमें एल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस कर देंगे। चलिए हम लोग देख लेते हैं कि जो alkylation of amines होता है वो किस प्रकार से किया जाता है। ठीक है। सो स्टूडेंट, जैसा कि हमने आपको बताया कि जो alkylation जो हुआ करता है उसका मतलब क्या हुआ करता है, किसी भी कंपाउंड की रिएक्शन किसी एल्काइल हैलाइड के साथ में। ठीक है, तो हम लोग अभी क्या देखने वाले हैं कि अमाइन का alkylation किस प्रकार से किया जाता है। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग किसी भी अमाइन की रिएक्शन किसी एल्काइल हैलाइड के साथ में करा देंगे तो उसका alkylation हो जाएगा। समझ में आ गई आपको बात है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं ये वाली रिएक्शन जो हुआ करती है वो किस प्रकार से प्रोसीड होने वाली है। ठीक है। सो स्टूडेंट, सपोज कीजिए हमारे पास में ये देखिए प्राइमरी अमाइन लिखा हुआ, सपोज कीजिए हमारे पास में मीथेन अमाइन है और आप जानते हैं कि मीथेन अमाइन की डिग्री क्या हुआ करती है, ये एक प्राइमरी अमाइन हुआ करता है, ये भी जानते होंगे इस बारे में। अब देखिए हमने क्या बताया आपको, हम लोग को इसका एक रिएक्शन जो होगी हम लोग किसके साथ में कराएंगे, एल्काइल हैलाइड के साथ में। तो स्टूडेंट सपोज कि हमारे पास एल्काइल हैलाइड जो है वो ये है C H three C L. अब मान लीजिए हम लोग इसकी, इसकी रिएक्शन कराने जा रहे हैं, हम लोग जानते हैं इस रिएक्शन के दौरान क्या होगा कि जो हमारे पास अमाइन जो गिवन है उसमें एल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हो जाएगा, लेकिन वो किस प्रकार से इंट्रोड्यूस होगा चलिए वो भी देख लेते हैं यहाँ पर है। अब देखिए जरा यहाँ पर ये जो सी एच थ्री सी एल वाला कंपाउंड दिया हुआ है, आप जानते हैं कि आपस में कार्बन और क्लोरीन के बीच में जो बॉन्ड हुआ करता है वो स्लाइटली पोलर हुआ करता है। इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लीजिए वाला बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा तो क्या होगा, क्लोरीन की तरफ शिफ्ट होगा। क्लोरीन क्या हुआ करता है, क्लोरीन एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हुआ करता है। इसका मतलब क्या होगा, क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और मिथाइल के ऊपर क्या जाएगा, इसमें पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर मान लीजिए बात करते हैं हम लोग इसमें अमाइन के बारे में, तो अमाइन पर यहाँ पर क्या देखिए नाइट्रोजन के ऊपर है लोन पेयर पाया जाता है और आप जानते हैं लोन पेयर किससे मिलकर बना हुआ होता है, इलेक्ट्रॉन से मिलकर बना हुआ होता है। इसका मतलब अगर मान लीजिए यहाँ पर देखिए ये जो मिथाइल वाला पार्ट जो है इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब किससे अट्रैक्ट होगा, नेगेटिव चार्ज से अट्रैक्ट होगा। इसका मतलब अगर मान लीजिए अटैक करेगा तो कहाँ पर अटैक करेगा, जो नाइट्रोजन का लोन पेयर जो बना हुआ है ये इसके ऊपर इसमें अटैक कर देगा जा करके। समझ में आ गई आपको बात है। अब चलिए हम देखते हैं कि इसके आगे रिएक्शन किस प्रकार से प्रोसीड होने वाली है। देखिए हमारे पास ये जो हमारे पास प्राइमरी अमाइन जो था, हमारे पास मीथेनमाइन जो था वो तो पहले से एज इट इज रहेगा, इसमें इतना पार्ट तो यहाँ पर पहले से ही था। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, ये जो देखिए मिथाइल ग्रुप जो था इसने यहाँ पर इसमें अटैक कर दिया है, यानी यहाँ पर क्या हुआ एक मिथाइल ग्रुप इसमें एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा। और साथ में देखिए हमने आपको क्या बताया, ये लोन पेयर जो होगा ये चार्ज की वजह से खत्म हो जाएगा। और आप जानते हैं कि जहाँ पर इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं तो वहाँ पर क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज आता है। इसका मतलब क्या होगा, नाइट्रोजन के ऊपर यहाँ पर इसमें क्या होगा, एक पॉजिटिव चार्ज भी जाएगा। और साथ में देखिए हमने क्या बताया अभी तो हम लोग इसमें एल्काइलाइड जो हमारे पास हुआ करता था उसमें हम लोगों ने सिर्फ देखिए ये सी एस थ्री वाला पार्ट यूज किया, इसका मतलब यहाँ पर सी एल नेगेटिव बचा हुआ होगा, यानी हम उसको यहाँ पर साइड लिख देती है, हमारा जो सी एल नेगेटिव जो था ये भी बचा हुआ है इस वाले में। अब देखिए आगे काम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए ये जो नाइट्रोजन एटम हुआ करता है, आप जानते हैं कि नाइट्रोजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है, लेकिन फिर भी इसके ऊपर देखिए पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव का मतलब क्या हुआ करता है, इलेक्ट्रॉन की कमी होना। अब देखिए नाइट्रोजन पहली बात तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, इसका मतलब उसको इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होंगे, ऊपर इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, इसका मतलब क्या होगा, ये पॉजिटिव चार्ज नाइट्रोजन के ऊपर आएगा करके ये काफी अनस्टेबल रहेगा। तो ये इसको कैसे रिमूव करेगा, अब देखिए इसके पास यहाँ पे दो ऑप्शन है। देखिए ये नाइट्रोजन और हाइड्रोजन जो बॉन्ड बना है, ये वाला बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड, ये इन दोनों में से किसी एक बॉन्ड को ब्रेक कर लेगा। सपोज कीजिए उसने ये वाला बॉन्ड ब्रेक कर लिया, इसका मतलब क्या होगा, ये बॉन्ड जो होगा नाइट्रोजन के टुवर्ड्स इसमें शिफ्ट हो जाएगा, इसका मतलब नाइट्रोजन के ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज आ रहा था यहाँ से खत्म हो जाएगा। और साथ में आप जानते हैं कि अगर मान लीजिए यहाँ पर इसमें नाइट्रोजन की तरफ शिफ्ट होगा, इसका मतलब क्या होगा, हाइड्रोजन के ऊपर चार्ज इसमें कौन सा आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। समझ में आ गई आपको बात है। इसका मतलब यहाँ से ये एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव आपस में मिलकर यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। अब देखिए हमारे पास फाइनल स्टेप हमारा क्या बनेगा जाकर के, देखिए ये सी एस थ्री था पहले से ही था, यहाँ पर इसमें नाइट्रोजन भी था। अब देखिए हमने क्या बताया, पॉजिटिव चार्ज जो है यहाँ पर इसमें ये इलेक्ट्रॉन के शिफ्ट की वजह से खत्म हो जाएगा, इसका मतलब नाइट्रोजन यहाँ पे नॉर्मल रहने वाला है। देखिए ये एक हाइड्रोजन लगा हुआ था, चलिए वो भी लगा देते हैं यहाँ पर है। और देखिए मिथाइल ग्रुप जो लगा हुआ था इसको यहाँ पर नीचे दिखा देते हैं, मान लीजिए हमारा ये मिथाइल ग्रुप था। और क्या बताया हमने आपको, देखिए पॉजिटिव चार्ज क्यों आया था, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी थी, क्योंकि नाइट्रोजन का लोन पेयर जा चुका था, लेकिन अब यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज से खत्म हो चुका है, इसका मतलब क्या होगा, नाइट्रोजन के पास का लोन पेयर वहाँ पर इसमें वापस भी आ जाएगा। और साथ में देखिए यहाँ पर से क्या निकल रहा था, ये जो लिखा हुआ है ये एच सी एल, यानी ये HCl भी निकल जाएगा। तो ध्यान से देखिए इसका मतलब क्या हो गया, ये हमारा जो प्राइमरी अमाइन जो था वो ये कितने डिग्री का अमाइन बनाएगा करके ये हमारा ये सेकेंडरी अमाइन बन गया है। समझ में आ गई आपको बात है। और अगर मान लीजिए आप ये दोनों स्ट्रक्चर उसमें कंपेयर करने की कोशिश करेंगे तो देखिए हमारे पास प्राइमरी अमाइन जो था देखिए उसमें एक एल्काइल ग्रुप था और सेकेंडरी वाले में क्या हो रहा है यहाँ पर देखिए ये दो एल्काइल ग्रुप आ गया। इसका मतलब क्या है, पूरी रिएक्शन के दौरान जो है इसमें एक एल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हो चुका है। इसका मतलब ये रिएक्शन क्या कहलाएगी, एल्काइलेशन कहलाएगी। समझ में आ गई आपको बात है। तो स्टूडेंट हम लोग देखा कि alkylation of amines किस प्रकार से किया जाता है। क्लियर हो गया आपको बात है। और इसी प्रकार से अगर मान लीजिए हम लोग किसी सेकेंडरी अमाइन का alkylation कराएंगे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वो एक टर्शियरी अमाइन में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है। सो स्टूडेंट्स चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं हमारी नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी क्या होने वाली है। सो स्टूडेंट्स अब हम लोग अमाइंस की जो केमिकल प्रॉपर्टी देखने वाले हैं वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टी बन जाती है, क्योंकि ये प्रॉपर्टी जो है एक तरह से टेस्ट की तरह से यूज़ करी जाती है। अब टेस्ट की तरह क्यों यूज़ करते हैं इस रिएक्शन को, देखिए ये जो रिएक्शन हम लोग आपको बताने वाले हैं ये रिएक्शन जो है ये सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन के साथ पॉसिबल हुआ करती है, टर्शरी अमाइन से वाली रिएक्शन शो नहीं किया करते। क्यों नहीं शो किया करते उसका हम लोग उसमें डिस्कस करने वाले हैं। और वो रिएक्शन है acylation of amines. अब चलिए देख लेते हैं वाली रिएक्शन जो हुआ करती है वो किस प्रकार से प्रोसीड होती है और इसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हुआ करती हैं। ठीक है। सो स्टूडेंट्स रिएक्शन समझने से पहले हम लोग समझ लेते हैं कि आखिर एसाइलेशन में क्या हुआ करता है। देखिए अभी हमने क्या बताया, alkylation में क्या हो रहा था कि पूरी रिएक्शन के दौरान हमारा जो अमाइन जो हुआ करता था उसमें एल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हो रहा था। इसी प्रकार इस रिएक्शन में क्या होगा, हमारे पास जो अमाइन गिवन होगा उसमें एसाइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स पहले देख लेते हैं कि आखिर एसाइल ग्रुप क्या हुआ करता है। देखिए अगर मान लीजिए किसी भी कंपाउंड में ये स्ट्रक्चर पाया जा रहा है, ये वाला स्ट्रक्चर जो हुआ करता है आर सी, यहाँ पर भी कुछ भी हो सकता है, ये वाला ग्रुप जो हुआ करता है इसे हम लोग बोला करते हैं एसाइल ग्रुप है। समझ में आ गया आपको बात है। इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लीजिए हम किसी भी अमाइन का एसाइलेशन कराएंगे तो उसमें पूरी रिएक्शन के बाद में ये वाला ग्रुप जो हुआ करता है R C double bond O, ये वाला ग्रुप उसमें इंट्रोड्यूस हो जाएगा। समझ में आ गई आपको बात है। तो चलिए अब देख लेते हैं ये वाली रिएक्शन जो हुआ करती है किन किन कंपाउंड्स के द्वारा की जाती है। ठीक है। सो स्टूडेंट्स अगर मान लीजिए बात करते हैं जो अमाइंस जो हुआ करते हैं उनका acylation किन किन कंपाउंड के द्वारा किया जाता है, तो देखिए अमाइन का acylation जो हुआ करता है बेसिकली तीन प्रकार के कंपाउंड के द्वारा किया जा सकता है। पहला कंपाउंड जो हुआ करते हैं वो है acyl halides, सेकंड कंपाउंड जो हुआ करते हैं वो है एनहाइड्राइड्स, और थर्ड कंपाउंड जो हुआ करते हैं वो होते हैं esters हैं। और हम इन तीनों को स्टडी करने वाले हैं। और देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था कि ये वाली रिएक्शन जो हुआ करती है सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी अमाइंस और सेकेंडरी अमाइंस दिया करते हैं, टर्शियरी अमाइन वाली रिएक्शन शो नहीं किया करते हैं। ठीक है। तो चलिए हम लोग पहले देख लेते हैं कि acyl हैलाइड जो हुआ करते हैं उनके हेल्प से किस प्रकार से acylation किया जा सकता है। ठीक है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम लोग एक अमाइंस को सपोज कर लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये एक मिथेनामाइन लिखा हुआ है C H three N H two, ये उसका फॉर्मूला हुआ करता है ना। ये मिथेनामाइन का आप जानते हैं कितने डिग्री का हुआ करता है, ये एक प्राइमरी अमाइन हुआ करता है। ठीक है। हम लोग इसका क्या करने वाले हैं, acylation करने वाले हैं। सबसे पहले लोग देख लेते हैं कि acylation जो हुआ करता है वो acyl हैलाइड का में किस प्रकार से किया जाता है। अब मैं आपको क्या बताया कि एसिल ग्रुप क्या हुआ करता है कि कोई भी एल्काइल ग्रुप साथ में एक कार्बोनिल ग्रुप होना चाहिए और यहाँ पर उसमें वैलेंसी खाली रहा करती है। हम लोगों ने इसमें आगे क्या ऐड कर दिया था, acyl हैलाइड। इसका मतलब यहाँ पर कोई हेलोजन एटम लगा हुआ होगा। ठीक है। हम लोग यहाँ पर सपोज कर लिए मान लिया यहाँ पे इसमें क्लोरीन लगा हुआ है। अब चलिए देख लेते हैं वाली रिएक्शन जो हुआ होती है वो किस प्रकार से प्रोसीड होती है। अब देखिए ये जो हमारा acyl हैलाइड वाला कंपाउंड जो है उसको ध्यान से देखिएगा। देखिए ये जो आपको यहाँ पर देखिए कार्बन ग्रुप यहाँ पर स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, देखिए इसमें क्या हुआ करता है, ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में एक सिग्मा बॉन्ड हुआ करता है और एक पाई बॉन्ड हुआ करता है। आप जानते हैं कि हमेशा पाई बॉन्ड जल्दी ब्रेक हो जाता है। और देखिए ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है, इसका मतलब अगर मान लीजिए ये पाई बॉन्ड ऐसे ब्रेक होगा, इसका मतलब किधर शिफ्ट होगा, ऑक्सीजन तरफ शिफ्ट होगा, इसका मतलब ऑक्सीजन पे एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और कार्बन के ऊपर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अभी हम लोगों ने एल्काइलेशन में इसके बारे में देखा भी था कि जो हमारा ये पॉजिटिव चार्ज हुआ करता है क्या हो रहा था, नाइट्रोजन के लोन पेयर से अट्रैक्ट हो रहा था। इसका मतलब क्या हो रहा है, ये कार्बन, ये कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज जो है ये अटैक कर देगा नाइट्रोजन के लोन पेयर के ऊपर। समझ में आ गई आपको बात है। चलिए देख लेते हैं हमारा इसमें कंपाउंड क्या बनने वाला है। देखिए ये कंपाउंड था इसमें C H three N H और एन एच, हमने क्या बताया पर लोन पेयर के जगह पे क्या आ जाएगा, पूरा ग्रुप आ जाएगा, ये वाला पूरा ग्रुप। देखिए क्या बनेगा जाकर के ये C C L C H three और ऊपर क्या था इसमें सिंगल बॉन्ड है, इसके ऊपर क्या जाएगा, इसमें नेगेटिव चार्ज आएगा। समझ में आ गया आपको बात यहाँ पर है। और देखिए हमने आपको क्या बताया कि पिछली बार भी ये चीज हो रही थी, यहाँ पर क्या था नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर हुआ करता, लेकिन यहाँ पर देखिए इसका मतलब क्या है, यहाँ पर इस पर क्या आ जाएगा, ये पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर जो था वो खत्म हो चुका है। अब इसमें आगे का काम जो होने वाला है वो भी इसमें ध्यान से देखिएगा क्या हुआ करेगा। देखिए कार्बन जो हुआ करता है वो क्लोरीन से कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है। इसका मतलब अगर मान लीजिए ये सी और सी एल वाला जो बॉन्ड बना है, अगर मान लीजिए ब्रेक होगा तो किधर के लिए शिफ्ट होगा, क्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हुआ करता है, इसका मतलब इधर के लिए शिफ्ट होगा जा करके, इसका मतलब Cl पे चार्ज आएगा नेगेटिव और कार्बन पे क्या जाएगा, इसमें पॉजिटिव चार्ज आएगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई है। अब आगे देखिए यहाँ पर अभी हमने पीछे आपको क्या बताया, देखिए नाइट्रोजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है, उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, इसका मतलब क्या है, इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो उसको कैसे पूरा करेगा। देखिए जो हाइड्रोजन यहाँ पे बॉन्ड जो बना हुआ है इसका मतलब क्या कर लेगा, ये उसको ब्रेक कर लेगा, तो क्या होगा यहाँ से H पॉजिटिव आयन निकल जाएगा। अब देखिए यहाँ से H पॉजिटिव और यहाँ से Cl नेगेटिव आपस में क्या बन जाएंगे, HCl बन जाएंगे। अब देखिए हमारे पास में आई कंपाउंड क्या बनने वाला है, देखिए ये सी एच थ्री तो पहले से ही था यहाँ पर, ये एन भी पहले से, देखिए ये वाला हाइड्रोजन था यहाँ से ब्रेक हो चुका है, ये नेक्स्ट वाला हाइड्रोजन जो है इसको यहाँ पर हम इसमें बना देते हैं, ये हमारा नेक्स्ट हाइड्रोजन बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पर क्या था, ये सिंगल बॉन्ड कार्बन था, सिंगल बॉन्ड कार्बन। अब देखिए ये वाला क्लोरीन जो था ये भी यहाँ से जा चुका है, बचा यहाँ पर क्या होगा मिथाइल ग्रुप, यानी ये सी एच थ्री ग्रुप था। और स्टूडेंट यहाँ पर देखिए इसमें कार्बन के ऊपर था पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा इस चीज के बारे में, ये कार्बन के पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या है, कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इसके पास ज्यादा है, यानी क्या होगा ये ऑक्सीजन जो होगा ये इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे क्या कर देगा, पाई बॉन्ड में इसमें कन्वर्ट कर देगा। तो यहाँ पर क्या होगा, कार्बन और ऑक्सीजन बीच में क्या आ जाएगा, एक ये डबल बॉन्ड आ जाएगा। समझ में आपको बात है। और साथ में यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर इसमें साथ में HCl निकल रहा था, ये, ये HCl निकल जाएगा। सो स्टूडेंट्स हमारा यहाँ पर देखिए एसिलेशन कंप्लीट हो चुका है। हम लोगों ने आपको क्या बताया, देखिए प्राइमरी अमाइन में देखिए यहाँ पर कोई भी CO वाला ग्रुप नहीं आ रहा था, और देखिए यहाँ पर देखिए CO वाला ग्रुप इसमें इंट्रोड्यूस हो चुका है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए बात करते हैं जो कंपाउंड बनाया करके, अगर मान लीजिए बात करते हैं ये कंपाउंड जो है इसका नाम किस प्रकार से रखा जाएगा, तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, हम यहाँ जो स्ट्रक्चर बना थोड़ा सही करके बना देते हैं। यहाँ पर देखिए क्या था, ये, ये था C H three एन, नीचे यहाँ पर इसमें एच था, सी डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री। अब यहाँ पे इसमें ध्यान देखिएगा इस चीज़ के बारे में, देखिए ये वाला पोर्शन यहाँ पे इसमें देखिएगा जरा, ये जो यहाँ पे सब पार्ट बना हुआ है उसका यहाँ पे सर्कल कर रहे हैं वाला, देखिए ये वाला पार्ट जो अगर मान लीजिए बात आपसे पूछे इस वाले कंपाउंड, इस वाले पार्ट का इसमें नाम क्या रखा जाएगा, आपने ये वाला स्ट्रक्चर उसमें देखा ही होगा, इसमें बताया था C H three C O N H two. अब अगर मान लीजिए आपसे पूछा है इस वाले कंपाउंड का नाम क्या हुआ करता है, इसे हम लोग बोला करते थे इथेनामाइड। समझ में आ गई आपको बात, इसका मतलब क्या हुआ करता है, इसमें देखिए ये सी ओ एन एच टू वाला पार्ट जो हुआ करता है इसमें हम लोग क्या बोला करते हैं, एमाइड बोला करते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, देखिए C H three C O N H, यानी इसमें क्या था, एक हाइड्रोजन जो था वो इसमें मिथाइल ग्रुप से रिप्लेस किया जा चुका है, यानी ये है तो अभी इथेनामाइड, लेकिन इसका मतलब क्या है यहाँ पर इसमें सब्स्टिट्यूशन किया जा चुका है। यानी अगर मान लीजिए बात करते हैं इस वाले कंपाउंड का इसमें नाम क्या हुआ करेगा, देखिए इसमें क्या था हाइड्रोजन जहाँ पर इसमें क्या आ चुका है, मिथाइल ग्रुप आ चुका है। इसके अगर मान लीजिए बात करते हैं इस वाले कंपाउंड के नाम के बारे में, तो इसमें हम लोग क्या पढ़ा करेंगे, इसके आगे सिर्फ इतना लग जाएगा एन मिथाइल इथेनामाइड। समझ में आ गई आपको बात, इसका मतलब इस वाले कंपाउंड का नाम क्या बनेगा जा करके एन मिथाइल इथेनामाइड। तो आई होप आपकी वाली रिएक्शन इसमें क्लियर हो चुकी होगी। फिर चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, आज की नेक्स्ट रिएक्शन देख लेते हैं हम लोग उसमें क्या होने वाली है। हम लोग देखने वाले हैं कि जो amines जो हुआ करते हैं उनकी रिएक्शन किस प्रकार से होती है एनहाइड्राइड के साथ में, ठीक है। सो स्टूडेंट चलिए हम लोग देख लेते हैं कि जो amines हुआ करते हैं उनकी रिएक्शन एनहाइड्राइड के साथ में किस प्रकार से हुआ करती है। अच्छा, आप इसमें लोग यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिएगा कि हम लोग यहाँ पे इस वाले रिएक्शन से इतना देखने वाले हैं कि जो प्राइमरी प्राइमरी amines जो हुआ करते हैं उनका acylation किस प्रकार से हुआ करता है तीनों कंपाउंड के द्वारा है, और यही सेम रिएक्शन जो हुआ करती है वो सेकेंडरी अमाइन के साथ में होगी। उनमें से हम आपके सामने एक डिस्कस कर देंगे, आप उसमें आप समझ जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देख लेते हैं कि जो amines हुआ करते हैं उनकी रिएक्शन एनहाइड्राइड के साथ में किस प्रकार से हुआ करती है। सो स्टूडेंट्स हम लोग फिर से अपना वही मान ले लेते हैं। हम लोगों ने क्या लिया था इसमें सी एच थ्री एन और यहाँ पर इसमें एक एच था और यहाँ पर इसमें एक एच था, नाइट्रोजन ऊपर इसमें क्या था, लोन पेयर हुआ करता था। हम लोग इसकी रिएक्शन करने वाले हैं किसी एनहाइड्राइड के हाथ में। देखिए वाली रिएक्शन बहुत आसान हुआ करती है। अब देखिए यहाँ पर सपोज कर लीजिए हमारे पास देखिए इथेनोइक एनहाइड्राइड है, मान लीजिए यहाँ पर क्या फॉर्मूला होगा उसका, ये C H three C double bond O C O C H three C double bond O और यहाँ पे ये वाला इसका स्ट्रक्चर हुआ करता है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए बात करते हैं ये वाला कंपाउंड जो हुआ करता है इसकी रिएक्शन किस प्रकार से हुआ करेगी। देखिए कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में यहाँ पर देखिए बॉन्ड हुआ करता है। अब जगह मान लीजिए वाला बॉन्ड ब्रेक होगा, आप जानते हैं कि ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है, इसका मतलब क्या होगा, ये वाला बॉन्ड ऑक्सीजन के टुवर्ड्स के लिए शिफ्ट होगा, इसका मतलब ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और कार्बन के ऊपर इसमें क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर मान लीजिए यहाँ पर देखते हैं तो देखिए नाइट्रोजन जो हुआ करता है वो हाइड्रोजन से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है, इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लीजिए ये वाला बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा तो किधर के लिए शिफ्ट होगा, नाइट्रोजन के टुवर्ड्स के लिए शिफ्ट होगा, इसका मतलब नाइट्रोजन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और हाइड्रोजन के ऊपर क्या आ जाएगा, इसमें पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर देखिए इस वाले कंपाउंड में भी एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव है, इस वाले कंपाउंड में भी एक नेगेटिव एक पॉजिटिव है, दोनों की रिएक्शन हम लोग इसमें आपस में कराएंगे। देखिए यहाँ पे क्या कंपाउंड बनेगा, तो सबसे पहले हम लोग इस नेगेटिव पार्ट का देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ रिएक्शन क्या होने वाली है, ये लिखा हुआ है इसमें C H three N, और यहाँ पर देखिए एक ही हाइड्रोजन लगा हुआ है इसमें, और नाइट्रोजन पर क्या इसमें क्या था, ये लोन पेयर हुआ करता था। अब देखिए अगर मान लीजिए बात करते हैं कि पॉजिटिव चार्ज, देखिए इस वाले पार्ट में पॉजिटिव चार्ज किस पे है, देखिए ये वाला ग्रुप जो बना हुआ है, देखिए इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज का मतलब अगर मान लीजिए बॉन्ड बनेगा तो कैसे बनेगा जाकर के, ये हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये सी एच थ्री हो जाएगा। अब अगर मान लीजिए बात करते हैं सेकंड कंपाउंड हमारा क्या बनेगा जाकर के, देखिए ये देखिए पूरा पार्ट जो है इस पे क्या था, नेगेटिव चार्ज था, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखिए C H three C double O, और देखिए यहाँ से क्या बचा हुआ है इसमें, ये एच पॉजिटिव बचा हुआ था, यहाँ पर हमारा इसमें क्या जोड़ देंगे, एच पॉजिटिव जोड़ देंगे, तो हमारा देखिए ये तो एसिटिक एसिड बन जाएगा। और साथ में ये वाला कंपाउंड देखिए अगर आपको ध्यान होगा जो पिछली रिएक्शन बनाया जाएगा था बिल्कुल एग्जैक्टली सेम वही कंपाउंड है, इसका मतलब इस वाले कंपाउंड का नाम भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन मिथाइल इथेनामाइड। सर आपको बात हमने आपको बताया कि जो अमाइंस हुआ करते हैं उनकी रिएक्शन एसिटिक एनहाइड्राइड से या फिर किसी भी एनहाइड्राइड द्वारा किस प्रकार से हुआ करती है। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, हमारी जो इसमें थर्ड रिएक्शन जो होने वाली है वो भी देख लेते हैं यहाँ पर है। सो स्टूडेंट थर्ड रिएक्शन हम लोग देखने वाले हैं जो अमाइन हुआ करते हैं उसकी रिएक्शन किसी भी ईस्टर के साथ में किस प्रकार से हुआ करती है। सपोज कि हमारे पास यहाँ पर से प्राइमरी अमाइन लिखा हुआ है C H three N single bond H single bond H, और यहाँ पे नाइट्रोजन ऊपर क्या था इसमें लोन पेयर हुआ करता था। अब देखिए हम लोग उसकी रिएक्शन कराने वाले हैं किसी ईस्टर के साथ में। आप सपोज कीजिए हमारे पास ये ईस्टर लिखा हुआ है इसमें C H three C double bond O और सी एच थ्री, मान लीजिए हमारे पास ये ईस्टर लिखा हुआ है, हम लोग इसमें यहाँ पर रिएक्शन कराने वाले हैं यहाँ पर है। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है इसमें, देखिए ये कार्बन और ऑक्सीजन बीच में देखिए बॉन्ड बनाया है। अगर आप जानते हैं कि फिर से अगर मान लीजिए वाला बॉन्ड ब्रेक होगा तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है, इसका मतलब अगर मान लीजिए वाला बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट होगा तो ऑक्सीजन ऊपर चार्ज आएगा इसमें नेगेटिव, और कार्बन ऊपर इसमें चार्ज कौन सा जाएगा, इसमें पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसी प्रकार से हमने आपको पहले बताया था नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम हुआ करता है, इसका मतलब अगर मान लीजिए ये वाला बॉन्ड ऐसे ब्रेक होगा तो नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज जाएगा और हाइड्रोजन ऊपर क्या जाएगा, इसमें पॉजिटिव चार्ज जाएगा। अब देखिए इसका वाला नेगेटिव पार्ट यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सी एच थ्री एन, और साथ में यहाँ पर क्या लगा हुआ है इसमें एक एच लगा हुआ था। और देखिए इस वाले का पॉजिटिव पार्ट कौन सा है, ये है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर इसमें देखिए ये सी डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री। ठीक है, अब देखिए मान लीजिए बात करते हैं बाकी बचे हुए पार्ट के बारे में, तो वो क्या हो जाएगा, देखिए इसका नेगेटिव पार्ट यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सी एच थ्री ओ, और इसका पॉजिटिव पार्ट कौन सा था यहाँ पर इसमें एच पॉजिटिव था। देखिए ये वाला कंपाउंड बन जाएगा, इसे हम लोग क्या बोला करते हैं, मीथेनॉल बोला करते हैं। और देखिए ये वाला कंपाउंड भी एग्जैक्टली सिमिलर है पिछले दो कंपाउंड्स की तरह। ठीक है, इस वाले कंपाउंड का भी नाम क्या हो जाएगा यहाँ पर एन मिथाइल इथेनामाइड। अब देखिए अगर मान लीजिए बात करते हैं यही सेम रिएक्शन जो हुआ करती है अगर सेकेंडरी अमाइन के साथ प्रोसीड हुआ करती है तो देखिए यहाँ पर क्या होने वाला था, सपोज कीजिए हमारे पास ये सेकेंडरी अमाइन लिखा होता C H three N C H three H, और इसकी रिएक्शन फिर से हम लोग मान लीजिए ईस्टर से कराते हैं, फिर किसी भी कंपाउंड कराते हैं उन तीनों के द्वारा। अगर मान लीजिए हमारे इस, इसकी रिएक्शन दोबारा हम लोग ईस्टर से कराने वाले होते तो देखिए यहाँ पर इसमें कंपाउंड क्या बनता है यहाँ करके, फिर से देखिए यहाँ पर इसमें कार्बन और ऑक्सीजन पे यहाँ पर देखिए वाला बॉन्ड अगर मान लीजिए ब्रेक होता तो ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आता और कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता। इसी प्रकार से अगर मान लीजिए ये वाला बॉन्ड ब्रेक होता है यहाँ पर तो नाइट्रोजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आता, हाइड्रोजन के ऊपर इसमें पॉजिटिव चार्ज आता। तो यहाँ पर देखिए कंपाउंड क्या बनता है करके C H three N C H three, साथ में क्या आता है यहाँ पर इसमें C double O C H three और साथ में हमारा क्या बन रहा है इसमें था C H three O H. अब अगर मान लीजिए बात करते हैं इस वाले कंपाउंड का नाम क्या होगा, देखिए पिछली बार हमारा जो इथेनामाइड हुआ करता है उसमें देखिए सिर्फ एक मेथाइल का सब्स्टिट्यूशन हुआ था, यहाँ पर देखिए दो का सब्स्टिट्यूशन, इसका मतलब यहाँ पर इस वाले कंपाउंड का नाम क्या बनेगा करके इसे हम लोग बोला करेंगे N comma N di methyl ethanamide. समझ में आपको बात है। अब देखिए यहाँ पर हमारा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला था कि ये रिएक्शन जो हुआ करते हैं सिर्फ प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइंस क्यों दिया करते हैं, यहाँ पर टर्शियरी अमाइन क्यों नहीं दिया करते हैं। अब देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पे सपोज कीजिए, अगर मान लीजिए यहाँ पर इसमें टर्शियरी अमाइन गिवन होता है, यानी यहाँ पे क्या होता है इसमें हाइड्रोजन की जगह पर भी कोई ना कोई एल्काइल ग्रुप लगा होता है, इसका मतलब क्या होता है वहां पर फ्री हाइड्रोजन अवेलेबल ही नहीं होता। देखिए अभी तक हम लोग यहाँ पर इसमें तीन रिएक्शन पढ़ी है, उसमें किसी न किसी फॉर्म में H प्लस आयन जरूर निकल रहा था, वो भी कहाँ से निकल रहा था, हमारे अमाइन से निकल रहा था। अब देखिए अगर मान लिया उसमें H प्लस आयन प्रेजेंट ही नहीं होगा, इसका मतलब क्या होगा, रिएक्शन प्रोसीड ही नहीं करेगी, यानी टर्शरी अमाइन जो हुआ करेंगे वो ये वाला रिएक्शन नहीं दिया करेंगे। सिर्फ इसमें कौन सा अमाइन रिएक्शन दिया करेंगे, यानी प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन जो हुआ करते हैं इनके पास, यानी कि इसमें हाइड्रोजन अवेलेबल हुआ करेगा वही रिएक्शन दिया करेंगे, बाकी हमारे पास जो टर्शरी अमाइन जो हुआ करेंगे ये वाला रिएक्शन नहीं देंगे। समझ में आपको बात है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देख लेते हैं हमारी आज की लास्ट रिएक्शन कौन सी होने वाली है। सो स्टूडेंट्स आज की हमारी जो लास्ट रिएक्शन जो है वो है carbylamine reaction. देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है क्योंकि रिएक्शन जो हुआ करती है वो एक टेस्ट की तरह से यूज करी जाती है। अभी हम लोगों ने पिछली रिएक्शन में देखा कि जो प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइंस हुआ करते हैं सिर्फ वही acylation दे रहे थे, इसी प्रकार से ये वाली रिएक्शन जो हुआ करती है यानी carbylamine reaction जो हुआ करती है ये सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी अमाइंस ही दिया करेंगे। समझ आई आपको बात है। अब देखिए चलिए देखते हैं वाली रिएक्शन जो हुआ करती है वो किस प्रकार से प्रोसीड हुआ करती है। देखिए अगर मान ली किसी भी अमाइन को हम लोग हीट करते हैं मिक्सचर के साथ में, देखिए मिक्सचर किसका होने वाला है, वो मिक्सचर हुआ करेगा क्लोरोफॉर्म और अल्कोहलिक KOH है। यानी अगर मान ली इस मिक्सचर में हम लोग किसी भी अमाइन को हीट किया करते हैं और एक ऐसा सब्सटेंस फॉर्म होता है इसके अंदर से बहुत ही फाउल स्मेल आया करती है। फाउल स्मेल का मतलब हुआ करता है बहुत ही अजीब स्मेल, गंदी स्मेल आया करती है। इसका मतलब वहाँ पे इसमें एक कंपाउंड बना हुआ करता है, इसे हम लोग बोला करते हैं आइसोसाइनाइड या फिर कार्बाइलामीन। और वो कंपाउंड जो हुआ करता है वो तभी फॉर्म होगा जब हमने उसमें अमाइन यूज किया है, वो अगर मान लीजिए प्राइमरी अमाइन हुआ करेगा, यानी अगर मान लीजिए वाली रिएक्शन से प्रोसीड हो रही है, वाली रिएक्शन ये वाला कंपाउंड से फॉर्म हो रहा है, इसका मतलब हमारा कंपाउंड उसमें कौन सा होगा, प्राइमरी अमाइन हुआ करेगा। समझ में आपको बात है। हमने क्या बताया, अगर मान लीजिए हम लोग किसी भी अमाइन को हीट करते हैं मिक्सचर के साथ में, मिक्सचर किसका हुआ करेगा, अल्कोहलिक KOH का और क्लोरोफॉर्म का। अगर मान लीजिए हम लोग उसमें किसी भी अमाइन को इस मिक्सचर में उसमें हीट किया करेंगे और अगर मान लीजिए हमारे पास एक ऐसा सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है उसमें प्रोडक्ट फॉर्म ही है जो जिसमें एक बहुत अजीब सी स्मेल आया करती है, तो हमारा जो हम लोग अमाइन लेकर चले हैं वो कैसा हुआ करेगा, प्राइमरी अमाइन हुआ करेगा। ठीक है, तो ये तो बात हो गई इसमें थ्योरी के बारे में। चलिए अब देख लेते हैं वाली रिएक्शन जो हुआ करती है उसमें उसमें किस प्रकार से प्रोसीड हुआ करती है। ठीक है, सो स्टूडेंट सपोज कीजिए हमारे पास यहाँ पर है कि प्राइमरी अमाइन मान लीजिए लिखा हुआ है, हम लोग क्या करना था, इसकी रिएक्शन हम लोग करानी थी, हम लोग किसके साथ में, क्लोरोफॉर्म और अल्कोहलिक KOH के मिक्सचर के साथ में हम लोग क्या करना था, इसको हीट करना था। और हमने क्या बताया, इस वाले रिएक्शन के बाद में एक अजीब सी स्मेल वाला कंपाउंड बना करता है, उसे हम लोग क्या बोला करते हैं, तो बोला करते हैं कार्बाइलामीन है या तो बोला करते हैं आयोसाइनाइड। और इस कंपाउंड का स्ट्रक्चर किस प्रकार से हुआ करता है, वो हुआ करता है R N triple bond C और साथ में कुछ उसमें और कंपाउंड बना करते हैं जैसे KCl और H2O। तो देखिए हमारे पास ये कंपाउंड बनाया जा करके इसी को हम लोग बोला करते हैं आइसोसाइनाइड या फिर कार्बिलामीन, ठीक है। और इसी की बहुत अजीब स्मेल हुआ करती है और ये रिएक्शन जो हुआ करती है वाला कंपाउंड जो हुआ करता है सिर्फ तभी फॉर्म होगा जब वहां पर उसमें क्या हुआ करेगा, हमारा प्राइमरी अमाइन हुआ करेगा। इसका मतलब ये रिएक्शन जो हुआ करती है ये यूज की जाती है प्राइमरी अमाइंस को डिटेक्ट करने के लिए। सो स्टूडेंट्स आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज की रीडिंग समझ में आई होंगी। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching my video.